छप्पन वर्ष के जातक हैं जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री में काम करते हैं, एक्सपोर्ट का काम है, अभी इनकी नौकरी चली गई है, तो क्या इन्हें पुरानी नौकरी पुनः प्राप्त होगी जिसके लिए ये प्रयासरत हैं? एक सवाल ये है इनका, और दूसरा सवाल है कि फैमिली लाइफ इनकी कैसी रहने वाली है। दोनों सवालों का एनालिसिस एक शॉर्ट वीडियो में हम करते हैं। नौकरी अगर चली जाती है और अगर नौकरी के हिसाब से अगर हम सबसे पहले हथेली को देखना आरंभ करते हैं तो शनि का पर्वत ज़रूर देख लेना चाहिए। यहाँ पर देखिए शनि वलय का निर्माण हो गया है। अब शनि वलय अगर बनेगा तो ये तकलीफ़ सभी को देगा। ऐसे जातक सभी क्षेत्रों में सभी विषयों में तकलीफ़ आएगी और ऐसे जातक मानसिक रूप से, शारीरिक रूप से, व्यावसायिक रूप से परेशान होते हैं। इस प्रकार का शनि वलय जब बन जाता है तो जिसको हम कहते हैं कि जैसे एक पर्यटक निर्जन स्थान पे फंस जाता है, ये वो वाली सिचुएशन को क्रिएट करता है। छप्पन वर्ष के हैं। अब अगर छप्पन वर्ष अगर हम इनके शनि के पर्वत पर देख रहे हैं तो यहाँ पर हमको सीधी प्रॉब्लम दिख रही है, लाइनें डबल डबल होके चल रही हैं, तो कम से कम एक साल भर इनको प्रॉब्लम रहने वाली है। फिर 57 से 58 से इनको एक अच्छा जीवन पुनः विकसित हो जाएगा। बाकी हम रेमेडी तो करेंगे ही करेंगे। चंद्रमा का पर्वत सीधा बता रहा है कि दूरस्थ स्थानों से लाभ है, एक्सपोर्ट का काम मिलेगा और इनको ट्रैवल भी मिलेगा। जब सूर्य के पर्वत पर इस प्रकार की खड़ी लाइन होती है तो ये धनदायक लाइन होती है, तो विस्तार भी देती है और किसी भी तरह अभी इनको इनकी नौकरी चली गई है लेकिन इनके हाथ में धन अभी भी अच्छा बना हुआ है। इस प्रकार की अगर सूर्य पर लाइन बनी है तो धन तो आता ही है, चाहे कहीं से भी आए। अगर हम मनी का ट्रायंगल देख रहे हैं तो पूरा बरकरार है, इंटैक्ट है। और दूसरा जो मणिबंध है ये पूरी तरह भी बना हुआ है। तो धन की समस्या तो इनको नहीं है क्योंकि उन्होंने जैसा बताया है, बस ये प्रयास कर रहे हैं कि इनको नौकरी पुनः प्राप्त हो जाए। इनका हाथ देखकर ये कह कहा जा सकता है कि धन का भंडार जो है इन्होंने एक अच्छा बना रखा है। अब देखिए शुक्र के पर्वत पर इस प्रकार अगर तिल का निर्माण होता है तो फिर ये भी हमें योग और भोग से काट देता है और ये बताता है कि अब हमारा जो जीवन है, कष्ट जो होता है, कष्ट चालू होने की एक शुरुआत का एक आरंभ ये इंडिकेट करता है। गुरु का पर्वत अगर हम देख रहे हैं तो ये भी एक श्रेष्ठ बना है। अब अगर एक्सपोर्टर हैं तो इस प्रकार के चिन्ह तो मिलेंगे, ट्रायंगल भी बने हो सकते हैं और देखिए यहाँ पे दो दो ब्लॉक बने हुए हैं। गुरु का पर्वत भी एक बड़ा आकार लिया है। अब नौकरी का जाना और इस प्रकार का शनि वलय बन जाना, तो गुरु कहीं ना कहीं गड़बड़ होंगे ही। अब गुरु का जो झुकाव है इस तरफ हो गया है, देखिए होना चाहिए केंद्रीय भाव में, केंद्रित भाव में ऐसा, लेकिन नीचे की तरफ हो गया है, यानी कि गुरु अब राहु की तरफ दृष्टि कर रहे हैं। तो इसी को हम चांडाल योग कहते हैं। मैं इनकी कुंडली भी चेक करूंगा तो चांडाल योग का एक निर्माण मुझे लग रहा है कि कुंडली में कहीं ना कहीं बना हुआ है।
मंगल का पर्वत देखिए, क्योंकि मंगल भी हमें सफलता की, सफलता के ग्रह मंगल ही हैं और सफलता को कायम रखना ये भी मंगल का काम है। तो यहाँ पर भी देखिए, इस प्रकार जब भी हमारी लाइफ लाइन बीच में से बहुत वीक होके चलने लगे या कमज़ोर पड़ जाए तो ये भी एक अंगारक दोष बना देती है, जहाँ राहु राहु और मंगल मंगल और राहु की युति कहा जाता है। इस प्रकार की युति बन जाती है। युति तो बनी हुई है क्योंकि बहुत सारी लाइनें हैं जो मंगल के पर्वत से निकलकर, यहाँ पर देख लीजिए, बहुत सारे मंगल के पर्वत से निकलकर राहु क्षेत्र राहु क्षेत्र में लाइनें जा रही हैं। तो इनको मैं अभी फ़िलहाल ये कहना चाहता हूँ कि प्रयासरत रहिए और व्यवसाय जो है इनको श्रेष्ठ मिलेगा, कुछ समय की बात है, क्योंकि इनका इस तरफ का हाथ बहुत सुंदर बना हुआ है। अगर आउटर मंगल ये ये वाला पोर्शन बिल्कुल अच्छा बना है, सॉलिड बना है, साफ़ सुथरा है और गुलाबी कलर लिए हुए हैं, चंद्रमा भी इनके अच्छे आकार में ढला है, तो कामकाज तो इनको मिलता रहेगा, लेकिन इनकी जिद है कि पुरानी नौकरी ही इन्हें वापस चाहिए। तो उसमें सफलता के लिए हमको बुध का पर्वत भी देख लेना चाहिए, क्योंकि बुध ही हमें अच्छे योग बनाते हैं। खड़ी लाइनें बनी हुई है, एक से ज़्यादा भाषा के जानकार होते हैं ऐसे लोग, अपनी बात को कहने में स्पष्ट होते हैं, कोई डर नहीं होता है, स्टेज फियर नहीं होता है। लेकिन इस प्रकार का ये योग बता रहा है। देखिए, बुध पर्वत पर खराबी मैरिज लाइन में आ रही है, जबकि हम देख रहे हैं बिजनेस को, लेकिन इस लाइन में भी अगर खराबी आ जाएगी तो भी हम मानेंगे कि विवाह में और जो व्यवसाय है, प्रबंधकीय क्षमताएं ये भी गड़बड़ कर देती हैं। इनके विवाह में भी दिक्कत है क्योंकि लाइनें, लाइन ऊपर की तरफ जा रही है। ये विवाह की लाइन इस प्रकार बनी होनी चाहिए, विवाह के पहले भी और विवाह के दौरान भी। अब ये लाइन ऊपर चली गई है तो प्रबंधकीय क्षमता को ये असर डालती है। अब यहाँ पर इस प्रकार का अगर गैप बन जाता है, शनि उंगली और सूर्य उंगली के बीच में यदि इस प्रकार का गैप बन जाता है तो ये सीधा बताता है, ये माइंड स्विंग दे देता है और ऐसे लोग स्वतंत्र विचार के हो जाते हैं, फिर उनको नौ से पाँच की नौकरी अच्छी नहीं भी लगती है और इसका कारण है शनि का वलय। माइंड लाइन जो है बीच में से, मैं इसको फोकस करके दिखाना चाहता हूँ, इस तरीके से अगर डिविएट हो जाती है या एक तरीके से बीच में से ब्रेक हो रही है तो ये भी एक कष्टकारी योग बना देती है, बहुत सारी टेंशन देती है। शनि का वलय अगर बन जाता है तो शनि पर्वत के नीचे की जो माइंड लाइन है, इसमें इस एरिया में भी आप देखिए ये डिस्टर्बेंस है, कालापन आ गया है और बीच में आइलैंड्स भी बन गए हैं। तो एक ये अच्छी स्थिति नहीं होती है।
मैं इनको केवल ये बात कहना चाहता हूँ कि एक शनि का उपाय इनको ज़रूर कर लेना चाहिए और एक अंगारक का एक योग इनको इनके हाथ में बन रहा है। तो ये दो चीज़ें खास मेरे को प्रमुखता से दिख रही है इस हाथ में। और देखिए, शुक्र का एक घरेलू उपाय भी करना होगा, क्योंकि इस प्रकार का तिल का जब फॉर्मेशन होता है और आड़ी लाइनें बहुत सारी हो जाती है तो ये बहुत दुखी करती है। तीसरा जो मुझे एक अच्छा योग दिख रहा है वो फॉरेन ट्रैवल का मरकरी लाइन करीब इनकी अब आ गई है। इनकी एज जहाँ पर 56 या 57 से इस प्रकार की मरकरी लाइन एक्टिव हो रही है, क्योंकि इसको हम लाइफ लाइन पे ही देखते हैं, तो इनको फॉरेन जाने के भी चांसेस अच्छे मिल सकते हैं। तो एक इनको जो दो उपाय मैं देना चाह रहा हूँ व्हाट्सअप, मैं इनको निश्चित करूँगा और मैं इनसे आशा करूँगा कि ये जितना जल्दी हो ये दोनों रेमेडी को करा लें। तीसरी लाइन जो देखिए मणिबंध की, इस प्रकार अगर खुल जाती है तो ये भी विवाह का सुख नहीं लेने देती है। दो काम इसमें होता है कि या तो पत्नी के साथ में वाद विवाद होता है या पत्नी बीमार हो जाती है। यही चीज़ यहाँ पर भी देखने को मिल रहा है। यही चीज़ शनि का वलय भी बताते हैं। तो और शनि वलय जैसे मैंने कहा कि ऐसा नहीं है कि वो आपके व्यापार को प्रभावित करेंगे, आपके पारिवार पारिवारिक क्षमता और जो आपके कुटुंब है, मिलने जुलने वाले हैं, उनसे भी ये रिलेशन को बिगाड़ देते हैं। तो ये खतरनाक योग बन जाता है, एकदम से नहीं बनता है, इसको इस शनि शनि ही बनता है। तो मैं हमेशा जातकों से ये अनुशंसा करता हूँ कि अपने हाथ को हमेशा देखते रहिए। शनि का पर्वत बहुत क्लियर होना चाहिए और अगर शनि के पर्वत पर कुछ भी नेगेटिविटी सी हो रही है तो हमें तुरंत उसे भांप लेना चाहिए, योग्य गुरुओं के पास जाना चाहिए और रेमेडी लेना चाहिए। तो मैं इनको व्हाट्सएप कर रहा हूँ दो रेमेडी के साथ में और आशा करता हूँ कि जल्दी से इन्हें जो चीज़ें खो खो गई हैं जीवन में पुनः प्राप्त हो जाएं। जानकारी स्पष्ट हो, श्री गणेश करें। Palm Blog को सब्सक्राइब करिए।